और बुलेटिन में शुरुआत आज की दो अहम तस्वीरों के साथ हम करेंगे। पहली तस्वीर कश्मीर घाटी से है, जहां धीरे धीरे हालात सामान्य हो रहे हैं। शांति के माहौल के बीच कई इलाकों में आज स्कूल्स, कॉलेजेस और बाजार खुले। एक तरफ ईद से पहले लोग खरीदारी करने के लिए बाजारों का रुख कर रहे हैं, तो वहीं एटीएम के बाहर भी पैसे निकालने के लिए लोगों की चहल पहल दिखाई दे रही है, क्योंकि ईद आने वाली है। जम्मू कश्मीर को दो केंद्र शासित प्रदेश बनाने और धारा 370 हटाए जाने के बाद घाटी की ये तस्वीर शांति देने वाली है, सुकून देने वाली है। वहीं देश की दूसरी अहम और बड़ी तस्वीर उस आसमानी आफत की आप देखिए, जिसने उत्तर से दक्षिण और पूरब से पश्चिम तक लाखों लोगों की जिंदगी हाशिए पर लाकर खड़ी कर दी है। पूर्व में बिहार के बाद अब दक्षिण में Kerala और Karnataka, तो पश्चिम में Maharashtra और गुजरात पर बाढ़ का सितम किस तरह से बरस रहा है, ये तस्वीर यकीन मानिए महज बानगी भर है। आधा हिंदुस्तान पानी पानी है। तो मानसून खत्म होने में अभी कुछ हफ्ते का वक्त बाकी है। कुछ राज्यों में मानसून अभी सक्रिय है तो कहीं कुछ जगहों पर हल्का भी हो चुका है, लेकिन इसके बावजूद देश के कम से कम 7 राज्य अभी भी जानलेवा होते जा रहे हैं, क्योंकि मौसम की चपेट में वो आ चुके हैं। आपको ये भी बता दें कि जो आंकड़े इस वक्त हमारे पास उपलब्ध हैं उनके मुताबिक सिर्फ 2019 में अब तक 423 मौतें हो चुकी हैं। इनमें सबसे ज्यादा मौत बिहार में हुई है। बिहार में 130 मौतें हो चुकी हैं कुदरत के कहर से। गुजरात की बात करें तो 98 मौतें हो चुकी हैं, Assam में 86 मौतें हो चुकी हैं, Maharashtra में 30 मौतें हो चुकी हैं, Kerala में 32 मौतें हो चुकी हैं, Karnataka में 24 मौतें हो चुकी हैं, उत्तर प्रदेश में 14 लोगों की जान जा चुकी है। उत्तराखंड में आपने देखा किस तरह से लैंडस्लाइड, भूस्खलन के चलते 5 मौत वहां पर हो गई हैं। तमिलनाडु में 3 मौतें हो चुकी हैं और मध्य प्रदेश में 1 मौत हुई है। ये आंकड़ा इस वक्त आपको जो हम बता रहे हैं ये अभी का आंकड़ा है। कैसे कुदरत ने जो कहर बरपाया है उसकी जद में हर राज्य के लोग आए हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे Maharashtra की, जहां के सांगली में बाढ़ से हालात सबसे ज्यादा खराब हैं। पूरा सांगली जो शहर है वो जलमग्न हो चुका है। लोग अपने घरों को छोड़ने के लिए मजबूर होते दिखाई दे रहे हैं। भारी बारिश की वजह से कृष्णा नदी का जलस्तर बढ़ गया है, जिससे करीब 500 से ज्यादा गांव बाढ़ से प्रभावित हैं। एनडीआरएफ की टीमें बाढ़ प्रभावित इलाकों में राहत बचाव के कार्य में जुटी हुई हैं। सभी स्कूल्स, कॉलेजेस बंद हैं। 150 गांव का संपर्क शहर से पूरी तरह से कट चुका है, टूट चुका है। बाढ़ग्रस्त इलाकों से अब तक 2 लाख लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया जा चुका है। ये तस्वीरें देखकर वहां के मंजर का अंदाजा आपको हो गया होगा।
और ये अगली तस्वीर भी Maharashtra की हम आपको दिखा रहे हैं, जहां Maharashtra के इचलकरंजी में भी सड़कों पर 4 से 7 फीट तक पानी भर गया है। आलम यह है कि प्रशासन ने एहतियातन लोगों को अपने घरों से दूर ऊंचे इलाकों में रहने के लिए भेज दिया है। सड़कों पर कई फीट ऊंचे जो होर्डिंग्स थे वो पानी में डूब गए हैं। आप जरा सोचिए, कमजोर नींव वाले कई घर पूरी तरह से जमींदोज हो गए हैं। जिन सड़कों पर कुछ दिन पहले तक कारें दौड़ रही थी, आज वहां नाव के अलावा कोई और साधन है ही नहीं। जनजीवन पूरी तरह से अस्त व्यस्त है इस इलाके में। इलाके में रहने वाले हर परिवार के लिए बारिश बर्बादी की वजह बनकर आई है। और अब चलते हैं मध्य प्रदेश। वहां के बड़वानी जिले की तस्वीरें भी आई हैं, जहां कुंदा नदी के बढ़े हुए जलस्तर ने लोगों को अपनी जिंदगी जोखिम में डालने के लिए मजबूर कर दिया है। एक शख्स रस्सी पर लटककर कुंदा नदी पार करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन रस्सी के जो उसका हाथ है वो छूटने पर वो सीधे पानी में गिर गया। लापता शख्स की तलाश इस वक्त की जा रही है। पहले नदी के हिस्से को जोड़ने के लिए यहाँ एक कच्ची पुलिया हुआ करती थी, जो बाढ़ के पानी में बह चुकी है। लोगों के पास कोई और विकल्प नहीं है। ये तस्वीरें डराने वाली हैं। अगली तस्वीर जो दिखा रहे हैं वो भी मध्य प्रदेश की है। बैतूल से आई है ये तस्वीर। बाढ़ के सामने इंसान की बेबसी का आलम जरा आप देखिए। यहाँ स्कूल जाने वाली छोटी बच्चियों के लिए बाढ़ का पानी बड़ी आफत बन गया है। तस्वीरों में आप देख ही सकते हैं कैसे छोटी छोटी बच्चियां ह्यूमन चेन बनाकर बाढ़ के पानी को पार करने की कोशिश कर रही हैं। तो गनीमत तो ये रही कि कोई हादसा नहीं हुआ, लेकिन ये सिर्फ मध्य प्रदेश के बैतूल की तस्वीर नहीं है। इस तरह से बच्चों को जान का जोखिम डालकर रास्ता पार करते हमने कई बार देखा है और एक बार फिर से यही कहेंगे कि गनीमत रही कि बच्चियां सुरक्षित हैं, कोई हादसा नहीं हुआ। मध्य प्रदेश के खरगोन की तस्वीर भी आप देखिए। मोहनी नदी उफान पर है। यहाँ तेज पानी के बहाव में हिम्मत दिखाना एक शख्स को कैसे भारी पड़ गया। तेज पानी के बहाव में ये शख्स दौड़कर पुल पार करना चाहता था, लेकिन उसकी कोशिश कामयाब नहीं हो सकी और वो पानी में बहता चला गया। अब तक इस शख्स का पता नहीं लग पाया है। खरगोन में अब तक सीजन में 15 इंच से ज्यादा बारिश हो चुकी है। इन तस्वीरों को, इस खबर को दिखाने का हमारा मकसद इतना है कि आप सिर्फ थोड़ी सी जल्दी के लिए अपनी जान जोखिम में ना डालें, क्योंकि अभी तक इस व्यक्ति का कोई सुराग नहीं लगा है। इसने ऐसी ही कोशिश की जो इसकी जान पर भारी पड़ गई।
केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण आज Karnataka के बेलगांव में बाढ़ प्रभावित परिवारों का हालचाल जानने के लिए पहुंची। ये तस्वीरें उस वक्त की आपको हम दिखा रहे हैं। निर्मला सीतारमण ने रिलीफ कैंप के अलावा अस्पताल में भर्ती लोगों से न सिर्फ मुलाकात की, बल्कि बाढ़ से हुए नुकसान के मुद्दे पर हर संभव सरकारी मदद का भी आश्वासन दिया। वित्त मंत्री ने अस्पताल के डॉक्टर्स से घायलों की सेहत के बारे में जानकारी ली। निर्मला सीतारमण ने डॉक्टर से कहा कि बाढ़ पीड़ितों को इस बात की भी जानकारी दी जाए कि जलस्तर घटने पर महामारी फैलने की आशंका से कैसे निपटा जाएगा। और अब आते हैं Karnataka पर, जहां बेंगलुरु में बाढ़ में फंसे कांग्रेस नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री को रेस्क्यू किया गया। पूर्व केंद्रीय मंत्री बी जनार्दन पुजारी बाढ़ में फंस गए थे, जिसके बाद उन्हें एनडीआरएफ की टीम ने रेस्क्यू किया। ये तस्वीरें हम आपको उसी रेस्क्यू ऑपरेशन की दिखा रहे हैं। हालांकि क्योंकि जो बाढ़ प्रभावित इलाके हैं पूरे देश में, वहां पर जो रेस्क्यू टीम्स हैं वो पूरी तरह से मुस्तैद है और यही कारण है कि जैसे ही मंत्री जब फंसे बाढ़ में तो कैसे टीम्स वक्त रहते पहुंची और उन्हें रेस्क्यू किया गया। यहां रुकना एक छोटे से ब्रेक के लिए, लेकिन ब्रेक के बाद भी कुछ और तस्वीरें आपको दिखाएंगे, तो आप बने रहिएगा हमारे साथ। और अब तस्वीरें Kerala से आपको दिखाते हैं, जहां बाढ़ का कहर जारी है। मल्लापुरम में चलियार नदी उफान पर है। यहां बाढ़ की वजह से नदी में आए तेज बहाव में पूरी सड़क नदी में बह गई। आप देखिए किस तरह से कोई रास्ता लोगों के पास नहीं है जाने के लिए, जिससे शहर के दो हिस्सों का संपर्क टूट चुका है। 2018 में भी Kerala में आई बाढ़ के दौरान ये सड़क पानी में बह गई थी, जिसके बाद इसे दोबारा से बनाया गया था, लेकिन महज एक साल में बाढ़ ने फिर से अपना कहर दिखाया और इस सड़क को कैसे तहस नहस कर दिया, ये तस्वीरें बताती हैं। Kerala के मलापुरम जिले में कुदरत के कहर की एक और तस्वीर आपको हम दिखाते हैं, जहां बारिश के बाद हुए लैंडस्लाइड में एक परिवार मुसीबत में फंस गया और पूरे मकान पर लैंडस्लाइड का मलबा आ गिरा। आप देख सकते हैं कैसे एक शख्स अचानक आई मुसीबत से बचने की कोशिश कर रहा है, लेकिन बचने की सारी कोशिशें नाकाम रहती हैं। चंद सेकंड्स में वो मलबे में समा जाता है। बताया ये जा रहा है कि मां और बेटे अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन मां घर के अंदर ही फंसी रह गई। साथ ही घर में दो और लोगों के भी फंसे होने की खबर बताई गई है। और गुजरात के नाडियाड में भारी बारिश के बाद 3 मंजिला इमारत कैसे ढह गई वो आप देखिए। हादसे में 4 लोगों की मौत की खबर है। आशंका है कि इमारत के मलबे में 5 लोग अभी भी दबे हो सकते हैं। रेस्क्यू टीम्स आप देख ही रहे हैं। हादसा नाडियाड के प्रगति नगर इलाके में हाउसिंग बोर्ड की इमारत में हुआ। बिल्डिंग का मलबा हटाने की कोशिश अभी की जा रही है। पुलिस और राहत बचाव दल की टीमों ने इमारत के मलबे में कुछ लोगों को बाहर भी निकाला है, लेकिन अभी कुछ लोग इसमें फंसे हो सकते हैं, इस तरह की खबर मिल रही है। एक और छोटा सा ब्रेक, फौरन लौटेंगे, आप बने रहिए।